Hello everyone, मैं shubham kumar.
और मैं अभिषेक।
बहुत टाइम से YouTube ने हमारे वीडियोस को ब्लॉक कर दे रहा था, तो आप लोग को पता ही है कि हमारे पास थोड़े पैसे वैसे ज़्यादा है, तो हमने इस बार YouTube को ही खरीद लिया। क्या आपको भी हमारे तरह YouTube खरीदना है?
अरे भिकमंगिया, क्या देख रहा है? दिहाड़ी लगा जा, दिहाड़ी लगा।
आज आ चुका है ram setu का glimpse जो हम देखेंगे।
तो अब उसमें है जामुन के बंदर, हाँ अच्छा सॉरी, वो 200 करोड़ का माल, फिर एक नफरत, हाँ सॉरी।
अरे akshay kumar, akshay kumar, जैकलिन, नुसरत रे नुसरत।
तो ये इनका स्टार कास्ट है। तो पहले हम glimpse देखेंगे क्योंकि बहुत टाइम से रीमेक्स या ऐसे ऐसी उनकी हैवी हैवी फिल्म आ रही है कि मज़ा ही आ गया ऑडियंस को उनसे। तो देखते हैं इस बार क्या नया है।
हाँ देख ही लेते।
ram setu को बचाने के लिए हमारे पास सिर्फ 3 दिन है।
सिर्फ 3 दिन है। अरे ख़त्म।
glimpse था ना सिर्फ।
अच्छा हाँ, अच्छा रिटर्न एंड डायरेक्टर बड़ा अभिषेक शर्मा। अच्छा वो स्पेसशिप वाला पहन के पानी में क्यों कूदा वो?
अरे हाँ रे, वो तो स्पेस सूट था।
नहीं वो रहेगा इनका, फिर वो शायद मिशन मंगल में रखे रखे खराब हो रहा रहेगा तो यूज़ कर लिया वो लोग।
हाँ, और मुझे लग भी रहा है कि ये मिशन मंगल से एक्सपायर है।
नहीं रे नहीं ऐसा क्यों?
बता क्यों? ये कॉपी नहीं है ना?
हाँ हाँ ये बात भी है, ये बात तो है। अब glimpse की बात करें तो ऐसा लग रहा है 2-4 बार देखना पड़े, लेकिन एक बार में मुझे समझ में आ चुका है कि ये एडवेंचर है।
हाँ हाँ, एडवेंचरस तो है यार।
अब हाँ, अब akshay kumar पूरे ये glimpse में सिर्फ भागे ऐसे रहे जैसे कि उन्होंने खुद की बच्चन पांडे देख ली हो। akshay kumar की लुक की बात करें तो वो
अरे हाँ, वो आर्कोलॉजिस्ट दिखने की कोशिश तो कर रहे वो।
नहीं भाई, वो यही है, थोड़े पढ़े लिखे हो गए वो।
अच्छा।
इतना फ्लॉप देने के बाद उनको मालूम पड़ गया कि अब मुझे रिसर्च करना पड़ेगा, तो पिक्चर के स्क्रिप्ट को छोड़ के अब पिक्चर के कंटेंट पे रिसर्च कर रहे हैं।
हाँ
तो अब वो थोड़ा आगे बढ़ रहे हैं। अब उनके फैंस के लिए तो कुछ अच्छी बात है कि उनको भी कुछ नया देखने मिलेगा, लेकिन इसके अंदर मिथ एंड फैक्ट वो क्या था, ट्रूथ एंड वगैरह कुछ तो लिखा था उनके पोस्टर्स वगैरह पे।
हाँ हाँ,
तो अब ये तो पता नहीं कि अब जिस हिसाब से पिक्चर बन रहा है उनके हिसाब से तो माना जा रहा है कि ऐसा कुछ था ही नहीं, जो ram setu का वो था वो तो कुछ ऐसा था ही नहीं उनके हिसाब से। पर ये फिल्म प्रूफ करेगा कि ऐसा कुछ है जो हमारे यंगस्टर्स को ऐसा लगता है कि हमने तो देखा नहीं, हमने तो कभी सुना नहीं, हमको तो अब ये कुछ बताने की कोशिश करेंगे कुछ अलग जो शायद किसी को ना पता हो।
देखते हैं ये क्या दिखाएंगे अब उसमें।
पता तो असल में सबको ही है, लेकिन इनके नज़रिए से भी तो देखना पड़ेगा ना।
अलग बताए वो ठीक है, लेकिन गलत बताए तो वही ram setu का पत्थर पड़ेगा।
हाँ, और ये पिक्चर में डूबेगा क्योंकि वो पत्थर आज भी हवा में ही है ना।
हाँ
हाँ, अभी akshay kumar सर है तो वो गलती तो नहीं करेंगे, क्योंकि उन्होंने लास्ट अपना वो पृथ्वीराज में इतना मेहनत किया था ना, इतना मेहनत किया था, आपने तो देखा ही रहेगा कितना थिएटरों में चला, थिएटर से ज़्यादा तो मीम पे चढ़ा था वो भी।
हाँ हाँ, वो भी है।
अब चलता है, अब उनका पिक्चर कहीं ना कहीं तो चलता ही है। पर अब उनका लास्ट फिल्म कठपुतली OTT पे भी मार खाने के बाद अब ओरिजिनल कंटेंट पे काम कर रहे हैं akshay kumar, मतलब जो सबको चाहिए था वो फाइनली मिल चुका है, फ्रेश।
फ्रेश फ्रेश कॉन्सेप्ट।
वरना वही घिसी पिटी चीज़ें और सेम तरह की एक्टिंग देख देख के ना सब बोर हो गए थे।
हाँ।
akshay kumar का जो कैरेक्टर है वो मुझे कहीं ना कहीं ना रोबोट से इंस्पायर्ड वगैरह लगता है।
नहीं रे, रोबोट में ऐसा कहाँ था।
अरे रोबोट के स्टार्टिंग में जब वो akshay kumar आते हैं कुछ पक्षी राजन बन के, तो उसका आवाज़ और उनका, हाँ उनका जो
अच्छा, वो साइंटिस्ट वाला कैरेक्टर। मुझे लगा वो विलन वाला बोल रहे थे।
विलन वाला उसका एक ग्लिम्स डाला ना, वो फुग्गा पहन के पानी में उड़ते हैं।
अच्छा हाँ,
हाँ वो अब वो शायद पानी के नीचे जाके देख रहे हैं कि हाँ हो सकता है, बड़े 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 लोग हैं ना, बड़ी बड़ी चीज़ ढूंढते हैं।
पत्थर ढूंढते होंगे। हाँ।
तो अब एडवेंचर है, अब वो देखते हैं कि ऑडियंस कितना एडवेंचर करते हैं या फिर ये थिएटर के बाहर एडवेंचर होगा।
नहीं रे, अभी तो ट्रेलर में भी बहुत कुछ देखना बाकी है।
हाँ अभी तो हम लोग कुछ ग्लिम्स, अब ग्लिम्स पे तो हम जज तो कर नहीं सकते, तो हम ट्रेलर का वेट करेंगे।
ये तो सिर्फ ग्लिम्स है।
5 मिनट से वही कर रहे हैं जज।
हाँ, ये बात तो है।
उसमें जैकलिन फर्नांडिस भी है, मतलब उनके गांव से भी रिलेटेड है, श्रीलंका से है, तो वो थोड़ा बहुत उनको भी मालूम रहेगा कि कहाँ से आना जाना है।
अच्छा, इसलिए उसको कास्ट किया क्या मूवी में?
करना पड़ेगा ना भाई, इतना <laughs> बड़ा झोल होने के बाद उसको पैसे भी तो चाहिए देने के लिए। तो अब तो बॉलीवुड ने भी अलग अलग कॉन्सेप्ट की फिल्म लाना शुरू कर दिया। तो तू कब से साले नया शर्ट पहन के आएगा, जब देखो तब एक ही तो पहन के आता है।
हाँ, वो बात तो है। और तू हर बार जो टोपी लगा के बैठता है वो,
वो तो मैं इसमें हैंडसम दिखता हूँ ना रे। अब बस यही कोई बोल देता तो शायद मैं भी आज गरबा खेलता किसी के साथ, लेकिन हमारे नसीब में नहीं है ना भाई।
ये किसने बोला? नहीं नहीं।
देखो ऐसी सब फिल्मों में ना जो मेन एलिमेंट्स होता है ना वो VFX का होता है, क्योंकि ये जो सारी चीज़ें दिखाएंगे वो मतलब इनको तो बनाना ही पड़ेगा या तो फिर VFX use करना पड़ेगा।
हम्म।
अब लास्ट मैंने कुछ
हाँ, एडवेंचरस में ना बहुत इफेक्ट पड़ता है VFX का।
क्योंकि ये लोग तो वैसा कुछ जाएंगे वहाँ पर तो लोकेशंस वगैरह, लेकिन अब ज़्यादातर तो यहीं पे सेट्स वगैरह बना के या तो VFX मारा जाता है।
हाँ हाँ
अभी लास्ट फिल्म मैंने जो हैवी VFX में देखा था वो था कार्तिकेय 2।
हाँ
उसका जो स्टोरी एक्सप्लेनेशन था ना, वो लोग ने खर्चा नहीं किया था, वो लोग ने मस्त एक एनिमेशन स्टोरी बनाया जिसको अच्छे से प्ले किया था, जो देखने में और समझने में बहुत ही ज़्यादा ईजी पड़ा था। तो इसमें भी जो मतलब अब आर्कियोलॉजिस्ट है तो मतलब ये हिस्ट्रियों पे ही बात करेंगे। अभी बीच बीच में इनके ग्लिम्स में वो श्लोक्स वगैरह दिखाया गया है, जिससे पता चलेगा कि सच सच कितना था और झूठ कितना था।
हाँ
देखो जो था वो तो सच ही था, अगर ये झूठ कहीं ढूंढने की भी कोशिश की तो
हाँ, वो तो है। नहीं, अभी ये कुछ वो पोस्टर आया था ना, लाइट मोमबत्ती लेके सब ढूंढने निकले। देखते हैं क्या ढूंढते।
गुफा के अंदर। हाँ अब कहीं ना कहीं क्या पता अच्छी फिल्म का स्क्रिप्ट ढूंढने निकले हो, अब मिल भी जाए वो भी बड़ी बात है उनके लिए।
हाँ, क्योंकि ये ram setu के लिए तो akshay kumar बोल रहे सिर्फ 3 ही दिन है। उतने में एक और ट्रेलर ना आ जाए।
हाँ शायद। अब देखो यार सब ये सब चीज़ों पे जब फिल्म बनता है ना तो कोई ऐसा नहीं है कि इनको promotion करने की ज़रूरत है, क्योंकि वो ऑटोमेटिकली चल जाता है, क्योंकि लोग इंटरनली कनेक्ट करते हैं, क्योंकि हम लोग क्योंकि we are born spiritually in human body, not human body to going to spiritual, ऐसा कुछ नहीं है।
हाँ, ये बात तो है। हाँ,
हम लोग born spiritually to human body है, तो ये ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाता है। जब भी भगवान या इन सारी चीज़ों का बात आता है ना तो हाँ, क्योंकि उनको चाहिए ना कि असल में कैसा था पहले।
ये लोग कल्चर वाला देखना पसंद भी ज़्यादा करते। हाँ हाँ
हाँ, तो अभी इसके बाद आदि पुरुष आएगा, बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमारे कल्चर के बेसिस पे आने वाला है, जिनको promotion की ज़रूरत नहीं है, वो ऑटोमेटिकली हिट हो ही जाएगा।
हाँ।
बस जो स्टोरी है एक्चुअल उसके साथ अगर छेड़छाड़ करके इन्होंने अपना कुछ नया करने की कोशिश की तो फिर समझ लो धनुष किसके पीछे घुसेगा।
या स्टोरी लाइन छोड़ के ये अपने क्रिएटिवनेस पे वर्क करे ना तो ज़्यादा अच्छा लगे।
हाँ, ज़्यादा चलेगा। जैसे अभी वो RRR के अंदर पिक्चर का कॉन्सेप्ट सिंपल था, लेकिन उनका वे ऑफ प्रेजेंटेशन बहुत अच्छा था, क्रिएटिविटी था।
हाँ हाँ। तो हर सीन में क्रिएटिविटी था ये।
तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और हमें मैसेज करके बताइए कि आपको नेक्स्ट रिएक्शन कौन सा चाहिए,
और कमेंट भी कीजिए कौन सा पार्ट अच्छा लगा, कैसा लगा।
कैसा लगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, till that thank you, bye.